अच्छा संजीव जी जरह बताईगा ये बजार के अंदर क्या करें फिर ये एकसपारी भी है और अगली सीरीज भी है तो जिनके पास तेजी के सोधे हैं वो रोल कर जाए ना सर अगले सीरीज में आज आज जाए ना को दिक्कत तो नहीं न वैसे बिलकुल बिलकुल जुलाई का महिना तो आपको सप्राइज कर देगा सर आपको मेरे को सबको की सप्राइज कर देगा तो त्यारी कर लो अच्छे यहां लेने की आपको अपने आप चेस्टा करनी चाहिए जो आपके मन पसंद चेहर है और अगले मीने तक रोल ओवर की अगर आपने फ्यूचर लिया है और अगर नहीं है तो लेने की चेस्टा कीजिए यही मौका है आज ही डिक्लाइन मिला है दुपेर तक वापिस हो जाएगा बजार अच्छा अच्छा संजीज सर एक चोटी सीजी में को आप से पता करनी है सीधा ज़्यादा स्टाक्स खरीदें या फिर इंडेक्स को भी ज़्यादा करीदें अब बहुत अच्छी बात के यह आपने I 100% agree that both the bank Nifty and Nifty are giving a very good opportunity the Nifty itself covers 23 sectors and 65% of market cap तो अगर आप Nifty ले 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 जी वो भी बहुत अच्छा है क्योंके 16,800, 900 मुझे दिख रहा है in the month of July by July end and that would be a 10% upside even from you know not from this but from the lows which we hit तो मुझे लग रहा है कि 16,800, 900 जरूर जाएगा July end तक तो आप index भी कर सकते हैं बिल्कुल संजीव जी गुड मॉर्निंग आप के रहे हैं second half तक बाजार वापस तेजी पकड़ेगा तो फिर stock specific moves अपनाने चीए कौन से stock सुजा रहे हैं तो देखे मांसी जी आज मेरा topic है HDFC AMC I think उनकी आउट performance है और under performance stock key was there because of some big boutique firm जिसने जादा ले लिया था अब इसमें इतनी value है और प्रशान जैनी आउट performing because of his exposure to PSU 1775 में लीजिए 1730 का stop loss है 1800 का target और मुझे LTTS बहुत पसंद जा I think technology will rule the rules मैंने persistent पहले भी का था persistent तो 5500 जाएगा LTTS वापस 5000 जाएगा अभी आप 300075 में लीजिए 3025 का stop loss 3200 का target